हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल वीआईपी एजुटेक में। तो जैसा कि हमने पिछले टॉपिक में पढ़ा था प्रदूषण के बारे में, तो अब हम लोग थोड़ा सा एक टॉपिक है ग्लोबल वार्मिंग और ग्रीन हाउस में। वैसे ये टॉपिक तो बहुत ब्रॉड है, बहुत ज़्यादा ही इसके बारे में पढ़ने के लिए होता है, लेकिन हम लोग सिर्फ थोड़ा सा इसके बारे में स्टडी करेंगे अपने एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से। तो स्टडी करने से पहले हम लोग जानना चाहेंगे कि ग्लोबल वार्मिंग और ग्रीन हाउस इफेक्ट होता क्या है। तो स्टार्ट करते हैं, आइए कि ग्लोबल वार्मिंग। तो जैसा क्या होता है कि एग्जाम्पल हम लोग देख सकते हैं, ग्लोबल वार्मिंग का एक फिगर अच्छा सा दिया हुआ है, लेकिन इससे वजह क्या होता है कि धरती का ताप बढ़ना, धरती का ताप बढ़ना ही ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है। और कोई भी गैस, कार्बन डाइऑक्साइड, ओजोन या फिर तो जितने भी गैस हैं, अगर ये एक कंबल का रूप ले लेती है और ये सूर्य की किरणों को बाहर नहीं जाने देती, जिससे क्या होता है वैश्विक ताप बढ़ता है, तो ये क्या कहलाता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट। ओके, तो हम इसके डेफिनेशन की बात करें तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग और ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है। तो ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है कि rise in the temperature of surface of earth, मतलब धरती के सतह का बहुत ही जाना, ज्यादा हीट हो जाना या फिर इसका टेम्परेचर बढ़ जाना, क्या कहलाता है, ग्लोबल वार्मिंग। वैसे इस टॉपिक के बारे में पढ़ने को हम लोग बोले तो बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड है या फिर तो बहुत ही ज़्यादा इसके बारे में पढ़ा जाता है, लेकिन अभी हमारे टॉपिक के हिसाब से नहीं है, तो इसलिए हम इसके बारे में अभी कम चर्चा कर रहे हैं। या हो सकता है हम इसके बारे में एक पूरा लेक्चर ही 25-30 मिनट का अच्छे से बनाएं, जिस पर कि ग्लोबल वार्मिंग बारे में पूरे ब्रॉड से डिस्कस करेंगे। तो ओके, तो जैसा कि क्या हमारे धरती के सतह का टेम्परेचर बढ़ना ही क्या कहलाता है, ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है। और ग्रीन हाउस की बात करें तो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, हरित गृह प्रभाव इसे कहते हैं हिंदी में। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट वह प्रभाव है जिससे कि thermal radiation of the planetary surface, मतलब क्या होता है कि जैसे एटमॉस्फेयर में जितने गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या फिर तो अनेक प्रकार की गैसेस, वो क्या हो रहा है हमारे वा, मतलब कि वातावरण में क्या हो रहा है, एक कंबल की तरह शेप ले लेता है, जिससे क्या होता है ऊपर से सन की रेज तो आ रही हैं, लेकिन क्या होता है जब सन की रेज आती हैं तो वो धरती पर लड़ती हैं, जब वापस जाने करती हैं तो ये गैसेस उसे रोक देती हैं, और जब रोक देती हैं बार बार ऐसा होता है, जिससे क्या होता है धरती का जो ताप है, धरती के सतह का ताप, वो बढ़ जाता है। और जब धरती के सतह का ताप बढ़ेगा तो वही तो ग्लोबल वार्मिंग हुआ है। मतलब कि ग्लोबल वार्मिंग और ग्रीन हाउस इफेक्ट एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। और यह ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या करता है, प्रभावित करता है, क्या Global Warming को बढ़ावा देता है। ग्रीन हाउस इफेक्ट में कुछ गैसेस का नाम पढ़ें तो जैसे कि सबसे बड़ी गैस हो सकती है मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और अनेक गैसेस जैसे कि ओजोन गैस, नाइट्रोजन गैस, ये प्रकार, ये सभी गैसेस क्या कार्य करती हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट का कार्य करती हैं। तो के जैसा कि हम लोग Global Warming के कुछ प्रूफ्स देखें तो जैसा कि देख सकते हैं एक फिगर 1914, 1914 में अलास्का का एक पोर्टेज ग्लेशियर नाम का पोर्टेज ग्लेशियर था, वो कुछ इस तरीके से वहां पर बर्फ था। लेकिन आज हम देखें वही 2004 की बात देखें तो वो कुछ इस तरीके से बदलाव हो गया, मतलब वहां का टेम्परेचर इतना बढ़ गया है कि सारा का सारा पूरा ग्लेशियर ही आज कैसा हो गया है, जल में परिवर्तित हो गया है। उसके बाद एक और एग्जाम्पल हम लोग फिगर देख सकते हैं समझने के लिए, क्या ये कोलोराडो रिवर है, क्या कोलोराडो रिवर है, दो हज़ार दो का फिगर है और आज यह क्या 2003 में ही साल भर के अंदर इतना प्रभावित आया, इतना बदलाव आया कि वह कुछ इस हिसाब से परिवर्तित हो गया। देख सकते हैं आप जल का स्रोत कितना घट गया Global Warming की वजह से, बहुत ही ज्यादा जल की कमी दिक्कत होने लगी। वैसे हम लोग एग्जाम्पल में देख सकते हैं तो प्रभावित क्षेत्रों को जैसा कि देख सकते हैं तो अनेक प्रकार के हमारे यहाँ ही वाटर टेबल बहुत ही ज़्यादा लो होता जा रहा है। तो ये क्यों होता जा रहा है? यह सिर्फ इसी प्रकार का कार्य है, क्या Global Warming और हमारा ग्रीन हाउस इफेक्ट का, और सबसे बड़ी बात प्रदूषण का। इन सभी कारणों की वजह से आज हम लोग का जीवन रहना ही बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहा है। तो जैसा कि हमने आज टॉपिक कुल मिलाकर चार, पाँच या छह टॉपिक पढ़ा, कौन कौन सा? प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, ग्रीन हाउस इफेक्ट और Global Warming. तो इनके बारे में स्टडी करिए। तो इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है तो स्टूडेंट्स आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, या फिर आपके पास कोई सजेशन है तो मुझे अवश्य दीजिए, जिससे कि हम इसमें सुधार कर सकें। धन्यवाद।